अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे मज़ेदार सा जूसी सा Restaurant style chicken tandoori. तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। तो चिकन को मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे दही, और दही बिल्कुल गाढ़ा लेंगे। तो मैंने पाँच से छः घंटे के लिए इसे स्ट्रेनर में रख दिया था, जिससे इसका सारा पानी अच्छे से निथर गया, सारा पानी निकल गया है। और ये एक किलो दही लिया है मैंने, क्योंकि हम टू के जी चिकन बना रहे हैं इसलिए मैंने यहाँ पर एक किलो दही लिया है। फिर इसमें हम जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे, दो छोटे चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, नमक डाल देंगे, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। फिर इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर लाल मिर्ची पाउडर। फिर इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद अब इसमें डालेंगे हम तंदूरी मसाला। तो एक बड़ा चम्मच हम इसमें डाल देंगे Chicken tandoori masala, और तंदूरी मसाला आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। फिर एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर, और अब इसमें दो नींबुओं का रस हम डाल देंगे। थोड़ी सी इसमें हम कसूरी मेथी डाल देंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने इसमें कसूरी मेथी डाली है। कलर के लिए हम रेड फूड कलर डाल देंगे। कलर डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। अब सारे मैरिनेशन को अच्छे से मिला लेना है। और हाँ, हमें इसमें ऑयल भी डालना है। ऑयल नहीं डाला था तो हम यहाँ पर दो छोटे चम्मच कुकिंग ऑयल डाल देंगे। खाने जिसमें बनाते हैं वो वाला हम तेल डाल देंगे। अब वापस इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है, बहुत अच्छे से इसे मिलाना है। तो मसाले को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें चिकन के पीसेस डाल देंगे। तो इस तरह से हम तंदूरी के पीस ले लेंगे और डीप कट्स लगा लेंगे इसमें अंदर तक, ताकि जो मसाला हमने लिया है ना वो अच्छे से अंदर तक जाए। और चिकन को मैंने दो घंटे के लिए विनेगर डालकर और नमक डालकर पानी में भिगो कर रख दिया था। इससे क्या होगा, चिकन बहुत जूसी बनता है और बहुत अच्छे से गल जाता है, बहुत टेंडर्ड हो जाता है। तो मैंने विनेगर डालकर और नमक डालकर वो वाले पानी में चिकन को एक से दो घंटे के लिए भिगो दिया था। अब उसके बाद हम चिकन को मैरिनेट कर रहे हैं। तो फर्स्ट स्टेज में आपको क्या करना है, चिकन को पानी में भिगो देना है थोड़ा सा विनेगर और नमक डालकर। अब इस तरह से सारे जो पीस है वो हम अच्छे से मसाले में लगा देंगे, मसाले को पीसेस पे लगा देंगे। अच्छे से जो पीस है चिकन के उन्हें मसाले से कोट कर देंगे। और ये टोटल आठ पीस लिए हैं मैंने, टू के जी चिकन लिया है, इन्हें दो किलो चिकन लिया है। तो सारे पीस हम मसाले में अच्छे से कोट कर कर निकाल लेंगे। तो देखिए अच्छे से हमने मसाला लगा लिया है। अब इसे हमें मैरिनेट करने रख देना है। तो इसे हम दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। अगर हम चाहें तो इसे ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं और ज़्यादा अच्छा जूसी बनकर ये तैयार होता है, लेकिन अभी सिर्फ हम इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। तो इसे रखे हुए यहाँ पर दो घंटे हो गए हैं। अब रेफ्रिजरेटर में से इसे बाहर निकाल लेंगे और अब इसे हम कुक कर लेंगे। तो इसे डायरेक्ट हम गैस पर ही कुक करेंगे। तो पैन में हम यहाँ पर ले लेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल गरम करेंगे, उसके बाद चिकन के पीस इसमें डाल देंगे। तो एक बार में जितने आएंगे ना उतने एक बार में हम पका लेंगे, क्योंकि हमारे पास पैन छोटा है, बड़ा हो तो एक साथ सारे पक सकते हैं, बट अभी यहाँ पर छोटा वाला है तो हम यहाँ पर अभी तीन पीस रख रहे हैं। तीन पीस पहले कुक कर लेंगे, उसके बाद जो बचे हुए हैं उन्हें कुक कर लेंगे। इस तरह से पीस रखने के बाद अब इसे हम कवर कर देंगे। कवर करके हम इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे, लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे।
और पाँच मिनट बाद इसका साइड चेंज कर देंगे। बस इसे हमें ढककर इसी तरीके से लो फ्लेम पर पका लेना है और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक जो इसका मसाला है ना वो अच्छे से ड्राई होकर चिकन पर अच्छे से कोट नहीं हो जाता और जो चिकन है वो अच्छे से गल नहीं जाता। बस इसी तरीके से हमने इसे पका लेना है। तो इसे रखे हुए पाँच मिनट हो गए हैं। पाँच मिनट बाद हम इसका साइड चेंज कर देंगे और साइड चेंज करने के बाद दोनों साइड से अलट पलटते रहेंगे और इसी तरीके से इसे पकाकर हम तैयार कर लेंगे। तो साइड चेंज करने के बाद वापस इसे कवर कर देंगे और इसी तरीके से हम इसे पका लेंगे। अलट पलट कर पाँच पाँच मिनट में साइड चेंज करते जाएंगे और इसे पका कर तैयार कर लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं इसका जो मसाला था वो ड्राई होना स्टार्ट हो गया है और चिकन पर मार्क्स आना भी स्टार्ट हो गए हैं। तो बस इसी तरीके से इसे पकाकर हम तैयार कर लेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसे और पकाएंगे ताकि जो मसाला है वो पूरी तरीके से ड्राई हो जाए। तो अब देखें पूरा मसाला ड्राई हो गया है और चिकन भी अच्छे से हमारा गल चुका है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे, पैन पर से उतार लेंगे और आप देख सकते हैं कितना प्यारा इस पर कलर आया है। तो अब इसे हम पैन पर से उतार लेंगे और सेकंड बैच भी इसी तरीके से पकाकर हम तैयार कर लेंगे। तो पैन पर से सारे पीस निकाल लेंगे और अब इसे हम क्लीन करेंगे और क्लीन करने के बाद जो बचे हुए चिकन के पीसेस हैं उन्हें भी इसी तरीके से हम कुक कर लेंगे। तो पैन हमारा बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है, ऐसे ही इसे बनाएंगे ना तो वो वाले चिपक जाएंगे, चिपकने लगेंगे। तो अच्छे से हमने पैन को क्लीन कर लिया है और जो बचे हुए हैं उन्हें भी इसी तरीके से अब हम कुक कर लेंगे। तो रेस्टोरेंट जैसा फ्लेवर देने के लिए हम क्या करेंगे, चारकोल को रखेंगे। तो एक डिस्पोजेबल कटोरी में मैंने कोयला जला कर रख दिया है, इस पर डाल देंगे थोड़ा सा घी या तेल या बटर जो भी डालना चाहें आप, और इसे फ़ौरन से कवर कर देंगे। और कवर करके इसे पाँच मिनट के लिए रखे रहने देंगे। बहुत अच्छे से एक स्मोकी सा फ्लेवर आ जाएगा और बिल्कुल तंदूरी Restaurant style लगेगा ये और बहुत अच्छा सा इसमें टेस्ट आएगा। तो इसे पाँच मिनट के लिए रखे रहने देंगे। पाँच मिनट बाद हम ढक्कन हटा देंगे और जो बीच में डिस्पोजेबल कटोरी रखी उसे भी हटा देंगे। तो मज़ेदार सा हमारा chicken tandoori बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ था और बहुत जूसी बना था, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा लग रहा था। और मैं इसे आपको तोड़कर भी बता देती हूँ कितने अच्छे से ये गला था। तो बहुत अच्छे से गल गया था। तो आपने देखा ना, बगैर ओवन के और बगैर तंदूर के हमने इसे कितना ईजीली गैस पर बना लिया और कितना ईजीली बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और इसे ग्रीन चटनी के साथ सर्व करेंगे तो मज़ेदार सा chicken tandoori की Recipe अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। So thank you for watching this video. अल्लाह हाफिज़।